Good morning dear students and parents. आशा है कि आप सब घर पे सुरक्षित होंगे। आज का सुविचार है, लगातार असफलताओं से निराश नहीं होना चाहिए। कभी-कभी गुच्छे की आखिरी चाबी भी ताला खोल देती है। तो बच्चों, इसका मतलब है कि अगर ज़िंदगी में, लाइफ में कभी-कभी हम सक्सेस ना भी हो तो उसे डर के मेहनत करना छोड़ देना नहीं चाहिए। यहाँ पे आपको एक एग्जाम्पल दिया है कि एक गुच्छा है चाबी का, उसमें पांच चाबी है। सपोज़ आप पहली चाबी ताले में लगाते हो, नहीं खुलता है, दूसरी लगाते हो, नहीं खुलता है, तो आपको लगेगा कि ये तो खुलने वाला ही नहीं। पर कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जो पांचवें नंबर की लास्ट चाबी है उससे भी ताला खुल जाता है। तो इसका मतलब है कि हमें अगर सक्सेस नहीं मिलती है तो भी डरना या निराश नहीं होना चाहिए। हमें लगातार हमेशा प्रयत्न करते रहना चाहिए, मेहनत करते रहना चाहिए, तो अंत में हमें सफलता अवश्य मिलती है। तो आज हम हिंदी ग्रामर सीखेंगे और हिंदी ग्रामर में आज हम करेंगे रिवीजन। जितने भी चैप्टर हम अभी तक सीखे हैं ग्रामर में, उन सब का थोड़ा थोड़ा रिवाइज कर लेते हैं हम। ओके, चलो, सबसे पहला चैप्टर हम सीखे थे भाषा, बराबर? किसी को याद है भाषा के बारे में हम सीखे थे? चलो मैं एक क्वेश्चन पूछती हूँ। अगर आपको आपकी मम्मी को कुछ बोलना है, मतलब आपके मन की बात बतानी है, तो आप कैसे बताओगे? कौन बताएगा मुझे? वेरी गुड। कोई बोलेगा कि मैं लिख के बताऊंगा, एक पेज में लिख दूंगा और मम्मी को दे दूंगा। और कोई बोलेगा मैं डायरेक्ट सीधा मम्मी के पास जाऊंगा और उनसे बात करूंगा। तो मतलब दो तरह से, या तो आप लिख के बताते हो या बोल के बताते हो, बराबर? तो अगर आपको भाषा ही नहीं आती, लैंग्वेज आती ही नहीं, तो आप मम्मी से अपने मन की बात कर सकते नहीं। तो भाषा क्या है? हमारे मन की बात दूसरों तक पहुंचाना और दूसरों के मन की बात को समझना, ये सब हम कैसे कर सकते हैं? भाषा के द्वारा, लैंग्वेज। अगर भाषा नहीं होती तो ये पॉसिबल नहीं हो पाता। ओके, भाषा के कितने रूप है? दो। कौन कौन से?
मौखिक, लिखित, ये सब हम पहले सीख चुके हैं। कुछ कुछ याद होगा, है ना आपको? तो चलो वापस रिवाइज करते हैं। फिर संसार में सभी प्राणियों एवं जीव जंतु के लिए भाषा मतलब कि उनकी बोलियां बनी है। उनकी भाषा हमें समझ में नहीं आती, इसलिए हम उनको क्या बोलेंगे? उनकी बोली, बराबर। कुत्ता कैसे बोलता है, बिल्ली कैसे बोलती है, उनकी बोली सबकी कैसी है? अलग अलग। वो हमें समझ में नहीं आती है, पर एक बिल्ली को दूसरी बिल्ली क्या बोल रही है वो समझ में आता है, मतलब उनकी बोलियां हैं वो, उनकी भाषा, बराबर। तो भाषा के दो रूप, मौखिक, लिखित। तो मौखिक में कौन कौन से कौशल आते हैं? मौखिक में आप क्या क्या करते हो? एक तो बोलते हो, बराबर, या तो फिर किसी की बात आप सुनते हो। तो बोलकर, सुनकर, बोलना, लिखना, ये मौखिक भाषा में आता है। लिखित भाषा में कौन कौन से दो रूप है? लिखना, पढ़ना, बराबर। लिखकर, पढ़कर। कोई लिख रहा है और वो आपको पेज देगा तो आप क्या करोगे? उसको पढ़ोगे। तो ये कौन सा हुआ? लिखित रूप हुआ। तो यहाँ पे चार दिए, देखिए, बोलकर, सुनकर, लिखकर, पढ़कर। ओके, चलो सेकेंड चैप्टर था वर्णमाला। वर्ण तो पता है ना सबको, लेटर्स। फिर वर्णों के कितने प्रकार होते हैं? दो। कौन कौन से? स्वर, व्यंजन। स्वर, स्वर किसको बोलते हैं? जिस वर्ण को बोलने में दूसरे वर्ण की सहायता न लेनी पड़े उसे स्वर कहते हैं। हिंदी में कितने स्वर है? ग्यारह। कौन कौन से? अ, आ, ई, ई, उ, ऊ, री, ए, ऐ, ओ, औ। ओके, ये सब स्वर हो गए। चलो नेक्स्ट, व्यंजन। जिस वर्ण के बोलने में स्वर की सहायता लेनी पड़े उसे व्यंजन कहते हैं। व्यंजन कितने हैं हमारे पास? पैंतीस, थर्टी फाइव। ओके, चलो हिंदी भाषा में ग्यारह स्वर और पैंतीस व्यंजन है, बराबर। अभी इन्हें जब हम एक क्रम में लगा दे, मतलब उनको अरेंज करके लिख दे, तो वो क्या कहलाती है? वर्णमाला। वर्णमाला किसको बोलते हैं? व्यंजन को व्यवस्थित क्रम में लगा दे हम तो वो वर्णमाला कहलाती है। मतलब कि वर्णमाला की डेफिनेशन एक सेंटेंस में कैसे बोलोगे आप? वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं। वर्णों के व्यवस्थित समूह को वर्णमाला कहते हैं।
चलो, पैंतीस व्यंजन के अलावा हमारे पास और चार व्यंजन है। कौन कौन से है? क्ष, त्र, ज्ञ, स्र। क्ष, त्र, ज्ञ, स्र, जिसको हम क्या कहते हैं? संयुक्त व्यंजन। कौन से व्यंजन है ये? संयुक्त। क्यों संयुक्त कहते हैं? क्योंकि ये दो दो व्यंजनों के मेल से बने हैं। क्ष दो व्यंजन मिला के क्ष बना है। वैसे ही त्र, ज्ञ, स्र, इसलिए इन चारों को हम संयुक्त व्यंजन कहते हैं। दो व्यंजनों के मेल से बने हैं, इसलिए इन्हें संयुक्त व्यंजन कहते हैं। चलो नेक्स्ट चैप्टर था मात्रा। मात्रा तो पता है ना सबको, अभी स्वर सीख गए तो स्वर की क्या होती है? चिन्ह होता है स्वर के पास, उसको हम मात्रा कहते हैं। तो मात्रा की डेफिनेशन है, स्वरों का जो रूप व्यंजन के साथ जुड़ता है वह मात्रा के रूप में जुड़ता है। स्वर के पास जो भी चिन्ह है वो व्यंजन के साथ सब जब हम लगाते हैं, व्यंजन के साथ जुड़ता है, तब वह मात्रा के रूप में जुड़ता है। जैसे कि हमने देखा था जब ये चैप्टर चला है कि स्वर, उनकी मात्राएं कौन-कौन सी है, फिर जो क व्यंजन है उसके साथ अगर अ मिल जाए तो क बनेगा, नीचे जो डैश है उसको क्या बोलते हैं? हल चिन्ह, सीखे थे हम उस टाइम। तो शब्द कौन सा बनेगा? कलम। आ की मात्रा की चिन्ह याद है सबको? तो क प्लस आ, आ मतलब कि आ की मात्रा लगेगी, तो क आ की मात्रा का, का से शब्द बनेगा कान। वैसे किला, कीड़ा, बड़ी ई की मात्रा, छोटे उ की मात्रा लगाएगा तो कु से कुत्ता, बड़े उ की मात्रा कूड़ा, कूड़ा यानी कचरा। री की मात्रा लगाएंगे तो कृपाण, कृपाण मतलब तलवार। ए की मात्रा केला, ऐ की मात्रा कैमरा, ए ऐ कैमरा। ओ की मात्रा लगाओगे तो कोयल, औ की मात्रा लगाओगे तो कौवा। मतलब कौन से स्वर की कौन सी मात्रा है वो आपको याद रखना है, ओके। फिर अम अह, अम मतलब अ के ऊपर क्या होता है? अनुस्वार, बिंदी होती है, तो कंगन, क के ऊपर अनुस्वार है तो कंगन। और अ के पीछे दो डॉट आपको दिखे तो अह बोलते हैं उसको, अह, ह ऐसा उच्चारण करते हैं, अह।
तो न म ह नमः नमः ऐसे रीड करते बराबर? फिर व्यंजन के बाद कौन सी मात्रा आती है सबको पता है ना? आ, ई, ओ, औ। व्यंजन के ऊपर ए, आई। व्यंजन के पहले छोटी ई। व्यंजन के नीचे छोटा ऊ, बड़ा ऊ, री की मात्रा। ये सब पता है ना सबको? पहले हम सीख चुके हैं। चलो, र के साथ अगर बड़े ऊ और छोटे ऊ की मात्रा लगानी है तो कहाँ लगेगी? सिर्फ़ र में, बीच में लगती है, बराबर? देखिए आपको दिख रही है स्क्रीन पे। अभी उसके बाद चैप्टर था संज्ञा। संज्ञा मतलब कौन बताएगा मुझे? संज्ञा मतलब नाम अलग अलग नाम। उनको हम क्या बोलते हैं ग्रामर में? संज्ञा। जैसे कि वस्तु के नाम, जूते, कंप्यूटर, गिलास, ये सब वस्तु है, निर्जीव चीज़ है, बराबर? स्थान के नाम होते हैं दुकान, गाँव, पाठशाला, ये सब स्थान के नाम, प्लेस के नाम है। प्राणियों के नाम, मछली, जिराफ, मोर, ये सब एनिमल्स, प्राणियों के नाम है। और व्यक्तियों के नाम, किसान, सैनिक, विराट कोहली, आपका खुद का नाम, वो सब किसमें आएगा? व्यक्ति के नाम, आपके पापा का नाम, मम्मी का नाम, वो सब व्यक्ति के नाम में आता है। फिर कौन सा सीखा था हमने लास्ट? भावों के नाम, जिसको हम टच नहीं कर सकते, सिर्फ़ हम फील कर सकते, अनुभव कर सकते हैं। जैसे कि गर्मी, दर्द, मिठास, ये हमें दिखता नहीं है। हम खाएँगे तो मीठा लगेगा, चोट लगेगी तो दर्द होगा, मतलब उसको हम फील करते हैं। तो उसकी मुख्य बातें में क्या था कि सभी का कोई ना कोई नाम होता ही है। नाम के कई प्रकार है, जैसे कि जगह के नाम, पशु के नाम, पक्षी के नाम, दिन के नाम, नदी के नाम, सीखे थे ना ये सब। और लास्ट पॉइंट क्या है? प्राणी, वस्तु, स्थान तथा भाव, ये चार चीजें आपको याद रखनी है। किसी भी प्राणी का नाम, वस्तु का नाम, स्थान का नाम या भाव का नाम, नाम को ही क्या कहते हैं हम? संज्ञा। क्या कहते हैं? संज्ञा। चलो उसके बाद चैप्टर था लिंग, याद है ना? वो तो अभी थोड़े दिन पहले ही सीखा था। तो लिंग में कौन सा था? जिन शब्दों से स्त्री या पुरुष होने का पता चले उन्हें क्या कहते हैं हम? लिंग कहते हैं। लिंग के कितने प्रकार हैं? दो। कौन कौन से? पुल्लिंग, स्त्रीलिंग। जैसे कि शेर, शेरनी, शेर है पुल्लिंग, शेरनी स्त्रीलिंग। मोर, मोरनी, मोर है पुल्लिंग, मोरनी स्त्रीलिंग।
चूहा, चूहिया। चूहा किसमें आएगा? पुल्लिंग। और चूहिया स्त्रीलिंग। दुल्हा, दुल्हन। दुल्हा पुल्लिंग, दुल्हन स्त्रीलिंग। दादा, दादी। दादा पुल्लिंग, दादी स्त्रीलिंग। समझ में आया बच्चों? पुल्लिंग मतलब पुरुष जाति और स्त्रीलिंग मतलब स्त्री जाति। और लास्ट चैप्टर हमारा था वचन। वचन किसको बोलते हैं? शब्द के जिस रूप से उनके एक या अनेक होने का बोध होता है उसे वचन कहते हैं। मतलब कि जो भी शब्द है उसके ऊपर से आपको पता चलता है कि वो एक है या अनेक। अनेक का मतलब एक से ज्यादा, तो उसको हम क्या कहते हैं? वचन कहते हैं। वचन के कितने प्रकार होते हैं? दो। कौन कौन से? एक वचन, बहुवचन। एक वचन, जिन शब्द से एक होने का पता चले उसे एक वचन कहते हैं। जैसे कि एग्जाम्पल, कलम, किताब, पतंग, ये सभी शब्द कैसे हैं? ओनली वन, एक। जबकि बहुवचन किसको बोलते हैं? जिन शब्दों से अनेक होने का पता चले उसे बहुवचन कहते हैं। अनेक का मतलब समझ में आ गया? एक से ज्यादा। वो दो भी हो सकते हैं, बीस भी हो सकते हैं, सौ भी हो सकते हैं, एक से ज्यादा हो उसको बहुवचन कहते हैं। जैसे कि कलमे, किताबें, पतंगे, शब्द सुनते ही आपको पता चलेगा कि ये एक से ज्यादा है। जैसे कि एग्जाम्पल देख लीजिए, केला केले, केला केले, मछली मछलियाँ, मछली मछलियाँ, तितली तितलियाँ, तितली तितलियाँ। ओके, तो ये सब टेक्स्ट बुक में जो एग्जाम्पल और ज़्यादा है वो सब आप जैसे जैसे रीड करोगे आपको क्लियर हो जाएगा। वचन के बारे में, लिंग के बारे में, संज्ञा के बारे में, मात्राओं के बारे में, बराबर। जितना आप रीड करोगे उतना आपको क्लियर होगा। ओके बच्चों, आशा है कि आपको ये सब समझ में आया होगा। Okay, thank you, have a nice day.